कुछ टॉप सीक्रेट सेटिंग्स जो कि आपके फ़ोन पर अप्लाई कर देने से आपकी फ़ोन की battery backup बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा, वो आज मैं आपको दिखाऊंगा। उसके साथ साथ ये सारा सेटिंग्स किसी भी फ़ोन पर काम करता है, तो भाई आपके पास कोई सा भी स्मार्टफोन क्यों ना हो, इन सभी सेटिंग्स को अप्लाई करके आप उस स्मार्टफोन की battery backup को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर पाएंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ट्रिक के लिए इस वाले ऐप को डेफिनेटली आपके फ़ोन पर आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, क्योंकि यही वाला ऐप ना आपके फ़ोन में 50% battery backup को इम्प्रूव कर देता है। तो इस वाले ऐप को ओपन करने के बाद, इंस्टॉल एंड ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एक्टिवेट का एक बटन मिलेगा, उस पर आपको जस्ट क्लिक करना है। देन ये काफ़ी सारा प्रोसेसिंग करता है आपके फ़ोन पर। देन अपने फ़ोन की battery backup को आप चेकआउट करके देखना, पहले के मुताबिक आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। और इस ऐप की फ्री डाउनलोड लिंक अगर आप फुल वीडियो वॉच कर लोगे तो भाई आपको मिल जाएगा। ओके, और इस ऐप की परफॉर्मेंस को या फिर यूँ कह सकते हैं कि भाई हमारे फ़ोन में जो battery backup है उसे और ज़्यादा इंप्रूव करने के लिए हम लोग और कुछ सेटिंग्स को अपने फ़ोन पर अप्लाई करेंगे। इसके बाद सेकेंड जो सेटिंग आता है, इसके लिए क्या करो, हमारे फ़ोन्स पर ना आप देखते होंगे आजकल एक स्टोर दिया रहता है, जैसे कि एम आई थीम स्टोर हो गया, रियलमी फ़ोन पर रहता है, सैमसंग फ़ोन पर रहता है। और हम लोग क्या करते हैं वहाँ से जाके डिफरेंट डिफरेंट फॉन्ट्स को डाउनलोड करके अपने फ़ोन पर सेट करते। बट क्या आपको पता है जो डिफ़ॉल्ट वाला फॉन्ट आपके फ़ोन पर पहले से दिया रहता है ना, ख़रीदने के बाद, फ़ोन परचेस करने के बाद, वो बैटरी के लिए भी ऑप्टिमाइज रहता है। उस वाले फॉन्ट को आप यूज़ करोगे तो भाई आप देखना as compare to custom font वो काफ़ी बैटरी को सेव करके रखता है। जो हमारे फ़ोन पर अलग अलग फ़ॉन्ट्स हम लोग डाउनलोड करके अप्लाई करते हैं वो बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है फ़ोन की battery backup को इम्प्रूव करने के लिए। तो भाई वो चीज़, वो आदत आज से छोड़ दो, इससे आपके फ़ोन में battery backup पहले के मुताबिक बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगा। अब थर्ड ट्रिक के लिए क्या करो, अपने फ़ोन की सेटिंग ऑप्शन पर जाओ। देन आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर करके एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको जाना है। देन कंट्रोल सेंटर स्टाइल करके एक फीचर मिल जाता है, उस पर जाके आप सिंपली क्या करो, ओल्ड वर्जन को ना अपने फ़ोन पर सेट करो कंट्रोल सेंटर की। इससे दो फायदा आपको मिलेगा। एक तो भाई battery backup इससे काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होता है पुराने वाले कंट्रोल सेंटर से, या फिर यूँ कह लो नोटिफिकेशन पैनल से, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और सेकेंडली हमारे फ़ोन पर जो डाटा यूज़ दिखाता है ना, पर डे डाटा आपने कितना यूज़ करा है, वो आपको इसमें सही सही देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं नंबर फोर ट्रिक की, जो कि आपको डेफिनेटली आपके फ़ोन पर इंप्लीमेंट करना ही करना है, नहीं तो आपने जहाँ तक भी ये वीडियो देखा है ना तो भाई वो देखना ही आपका बेकार हो जाएगा। और ट्रिक नंबर फोर को देखने से पहले क्या आपको पता है,
Meesho पर ना बिगेस्ट डिस्काउंट चल रहा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक स्पेशल लिंक दे दूंगा, उस लिंक से जाके आप Meesho पर साइन अप कर लो। देन आप Meesho से आप बढ़िया बढ़िया प्रोडक्ट्स को भाई अभी के टाइम पे ग्रैब कर सकते हो, वो भी ह्यूज डिस्काउंट के साथ। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट में आपको लिंक मिल जाएगा और ये ऑफर लिमिटेड टाइम के लिए है, तो भाई मिस मत करना।
और डिस्प्ले पर ये जो कूपन कोड आपको दिख रहा है, इस वाले कूपन कोड को अभी जाकर Meesho के अंदर अप्लाई करो। इससे आपको फर्स्ट ऑर्डर पे 30% और ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। और एक कूपन कोड ना सिर्फ पहले के 200 लोगों के लिए भाई 30% और ज़्यादा डिस्काउंट ला कर देगा। तो भाई अभी के अभी जाके यूज़ करो, नहीं तो किसी भी प्रोडक्ट पर 30% डिस्काउंट आपके हाथ से मिस हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं ट्रिक नंबर फोर की, जो कि भाई देखो आजकल ना हर कोई अपने फ़ोन से वीडियो वगैरह एडिट करता है। तो एडिटिंग के टाइम जब भी उस वाले वीडियो को हम लोग रेंडर करते हैं या फिर उसका आउटपुट निकालते हैं ना, तो आप क्या करना, आपके फ़ोन पर जो बैटरी सेवर दिया गया है ना उसे डेफिनेटली एनेबल करके देन रेंडरिंग पे बैठाना, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। एंड देखना रेंडरिंग के टाइम बहुत ज़्यादा बैटरी ड्रेन हो जाता है आपके फ़ोन से, बट अगर आप बैटरी सेवर को एनेबल करके रेंडर करते हो वीडियो को तो भाई 40% बैटरी को आप सेव कर पाओगे उसी टाइम। तो भाई ये चीज़ बहुत काम की है और इस वाले ट्रिक को अप्लाई करके देखना आपको फ़ायदा बहुत पहुंचेगा। अब बात करते हैं जो पहले ऐप मैंने आपको दिखाया था उस वाले ऐप को आप फ्री में कैसे डाउनलोड करोगे, लेकिन उससे पहले अभी से technomind ujjwal चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, ताकि ऐसे ही वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और ऐप डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहां पे आपको ट्यूब करके लिखा हुआ मिलेगा, उसके पास में जो भी वाला लिंक है उस पर क्लिक करती आप डायरेक्टली गूगल पर पहुंच जाओगे। आपको यहाँ से बस फर्स्ट वाला ऑप्शन ओपन करना है, देन आर्टिकल आ जाएगा और इसी के नीचे आप देखना आपको डाउनलोड बटन मिल जाएगा, जहाँ से आप बड़े आसानी से प्ले स्टोर में रिडायरेक्ट होकर इस वाले ऐप को फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। और भाई यहाँ पर ये वीडियो ख़त्म नहीं होता है, अगर आप किसी भी चार्जर से अपने फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हो ना, इसके लिए ये दो वीडियो कंप्लीटली वॉच करना। इन दो वीडियोस के अंदर दिखाया गया टिप्स एंड ट्रिक्स के यूज़ करके आप बेसिक चार्जर से ही फास्ट चार्जिंग कर पाएंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे इन दो वीडियोस में।